दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के प्रमुख बौद्ध मठों के बारे में। तो चलते हैं आज के प्रमुख टॉपिक बौद्ध मठों की तरफ। देखिए दोस्तों, भारत के अंतर्गत काफ़ी मात्रा में कई सारे यानी बौद्ध मठ पाए जाते हैं और उन बौद्ध मठों से संबंधित एग्जाम में प्रश्न भी पूछे जाते हैं और उन बौद्ध मठों की जानकारी होना भी आपके लिए आवश्यक है। तो आज की इस वीडियो में भारत के जितने भी इम्पोर्टेंट यानी जितने भी प्रमुख बौद्ध मठ हैं उन सभी बौद्ध मठों के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। तो बौद्ध मठों की तरफ चलने से पहले उनके बारे में कुछ पॉइंट्स जान लें। पहला पॉइंट्स है कि बौद्ध स्थापत्य का परवर्ती स्वरूप मठों के रूप में दिखाई पड़ता है और भारत के विभिन्न भागों में बौद्ध मठ स्थापित किए गए हैं। याद रखना कि जो बौद्ध स्थापत्य कला थी उसका परवर्ती रूप ही मठों के रूप में दिखाई देता है। मठ हैं जो बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान माने जाते हैं। देश में सबसे ज़्यादा जो बौद्ध मठ है वो सिक्किम राज्य में है, ये बात याद रखनी है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत के अंतर्गत सबसे ज़्यादा बौद्ध मठ किस राज्य में स्थापित हैं तो आपको बता देना सिक्किम राज्य में सबसे ज़्यादा बौद्ध मठ हैं भारत के अंतर्गत। तो बात करते हैं भारत के प्रमुख बौद्ध मठों में सबसे पहले हेमिस मठ के बारे में। जो हेमिस मठ है ये लेह लद्दाख में अवस्थित है, यानी लद्दाख की ग्रीष्मकालीन राजधानी है लेह, और इस लेह राजधानी में, लद्दाख की राजधानी में हेमिस मठ अवस्थित है। ये बहुत ही प्रसिद्ध मठ है बौद्धों का। यहाँ पे दुक्रुपा समुदाय का यह मठ 1630 ईस्वी में निर्मित हुआ था, ये बात याद रखनी है। कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है कि जो हेमिस मठ है वो किस समुदाय से संबंधित है, तो ये याद रखना है ये बौद्ध धर्म का ही एक समुदाय है दुक्रुपा समुदाय, इस समुदाय से संबंधित है हेमिस मठ। इस हेमिस मठ में प्रतिवर्ष जून के महीने में, ये बात याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है किस महीने में, यानी जून के महीने में हेमिस महोत्सव आयोजित होता है और ये हेमिस महोत्सव पद्म संभव के जन्म के रूप में मनाया जाता है, ये भी बात याद रखनी है। तो कई बार पूछा गया कि हेमिस महोत्सव का आयोजन कहाँ होता है, लेह लद्दाख में होता है हेमिस मठ में, और किस महीने में होता है, जून के महीने में, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। इस महोत्सव में लामा समुदाय के लोग छाम नृत्य करते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि किस समुदाय के लोग छाम नृत्य करते हैं हेमिस महोत्सव में, लामा समुदाय के लोग। ये हेमिस मठ है, आपको देखने को यहाँ पे चित्र दिख रहा है, हेमिस मठ का ही चित्र है और इस प्रकार का ये मठ है और यहाँ पे इस प्रकार का महोत्सव का आयोजन भी होता है। बात करते हैं भारत के दूसरे मठ ताबो मठ के बारे में। ये भी भारत का बहुत ही प्रसिद्ध मठ है जो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में अवस्थित है। हिमाचल प्रदेश का जिला है लाहौल स्पीति, इसमें ताबो मठ अवस्थित है और बहुत ही प्रसिद्ध मठ है। स्पीति नदी के तट पर स्थित इस मठ को नौ सौ छियानवे ईस्वी में स्थापित किया गया था और इस मठ की दीवारों पर दसवीं सदी के भित्ति चित्र बने हुए हैं। इस कारण से हिमाचल की अजंता भी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है कि किस मठ को यानी किस स्थान को हिमाचल की अजंता भी कहा जाता है, तो ताबो मठ को कहा जाता है। ये बात आपको समझनी है। ये ताबो मठ का चित्र है, आप यहाँ देख सकते हैं कि ताबो मठ को। बात करते हैं नेक्स्ट अगले मठ के बारे में। तीसरा मठ है नामग्याल मठ।
इस मठ के बारे में बात करें तो यह मठ हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में अवस्थित है, धर्मशाला जिले में अवस्थित है और हिमाचल प्रदेश की राजधानी भी है। यह मठ तिब्बती बौद्धों के सर्वोच्च धर्मगुरु दलाई लामा का आधिकारिक निवास है। ये बात अच्छे से समझनी है। बौद्धों के एक सर्वोच्च धर्मगुरु हुए थे दलाई लामा और उनका आधिकारिक निवास को किस नाम से जाना जाता है, ये भी बात कई बार पूछी गई है एग्जाम में, नामग्याल मठ के नाम से जाना जाता है। ये नामग्याल मठ है, आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर। बात करते हैं नेक्स्ट अगले मठ के बारे में है। भारत का प्रसिद्ध मठ है थिकसे मठ। ये भी लद्दाख के लेह जिले में अवस्थित है। मैंने पहले भी बताया है आपको कि लेह लद्दाख की वर्तमान में ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में स्थापित किया गया है। पहले ये जम्मू कश्मीर में आता था लेह, लेकिन जब से जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है तब से ये लद्दाख के अंतर्गत चला गया है लेह। ये बात याद रखनी है। लेह में स्थित बारह मंजिले मठ में, यानी ये बारह मंजिल का मठ है थिकसे मठ, बारह मंजिला भवन है और यहाँ पे प्रतिवर्ष थिकसे महोत्सव का आयोजन किया जाता है और यह तिब्बती बौद्ध धर्म के गेलक समुदाय से संबंधित मठ है। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले पॉइंट्स में। ये थिकसे मठ का चित्र है। अगला जो हमारा मठ है वो है तवांग मठ। बहुत ही प्रसिद्ध मठ है। इसके बारे में कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। उसके लिए भी क्या कारण है, इसको क्यों एग्जाम में पूछा जाता है, तो वो यहाँ पे आप समझ ही जाएंगे, क्योंकि ये अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले में अवस्थित है। पहली बात तो ये समझना है। और इसका निर्माण सोलह सौ अस्सी ईस्वी में मेराक लामा लोद्रे गयास्तो के द्वारा करवाया गया था। बोमडिला दर्रे के समीप यह मठ भारत का सबसे बड़ा तथा एशिया का दूसरा सबसे बड़ा मठ है। ये बात समझ गए होंगे कि भारत का सबसे बड़ा मठ कौन सा है, तवांग मठ है, जो कहाँ पर स्थित है, अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। एशिया का दूसरा सबसे बड़ा मठ कौन सा है, तवांग मठ। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि एशिया का सब मठ कौन सा है तो पोताला महल है, जो ल्हासा में अवस्थित है। ये बात याद रखनी है यहाँ से। ये तवांग मठ है, बहुत ही सुंदर मठ है ये तवांग मठ, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। अगला मठ है माथो मठ। ये भी लद्दाख के लेह में अवस्थित है, इसको भी समझना है। यह सिंधु नदी के तट पर अवस्थित है। कई बार पूछा भी गया है कि निम्न में से कौन सा मठ सिंधु नदी के तट पर अवस्थित है, तो माथो मठ अवस्थित है। ठीक है, यह मठ थंगका चित्रकारी के लिए तथा माथो नागरंग महोत्सव के लिए प्रसिद्ध है। कई बार यह भी पूछा जाता है कौन सा मठ थंगका चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है, तो माथो मठ को बताना है आपको। ठीक है, कहाँ पर स्थित है, लद्दाख के लेह में। ठीक है, ये आपका दिख रहा होगा माथो मठ है। नेक्स्ट अगला मठ है रूमटेक मठ। ये सिक्किम के गंगटोक में अवस्थित है, यानी सिक्किम की राजधानी है गंगटोक, और वहाँ सिक्किम की राजधानी गंगटोक में अवस्थित यह रूमटेक मठ बहुत ही सुंदर मठ है और ये सिक्किम राज्य का सबसे बड़ा मठ भी है। अगर आपसे पूछा जाए कि सिक्किम राज्य का सबसे बड़ा मठ कौन सा है, रूमटेक मठ।
अगर आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जाए कि भारत में सबसे ज़्यादा मठ किस राज्य में है, तो सिक्किम राज्य में ही सबसे ज़्यादा मठ हैं, ये बात भी याद रखना है। और ये क्वेश्चन, ये मठ प्रसिद्ध क्यों है? क्योंकि इसको धर्मचक्र केंद्र के नाम से जाना जाता है। कई बार पूछा भी गया है कि निम्न में से किस मठ को धर्मचक्र केंद्र के नाम से जाना जाता है? रूमटेक मठ को जाना जाता है। पॉइंट्स क्लियर, ये रूमटेक मठ है। बात करते हैं नेक्स्ट अगले मठ की। अगला मठ है बोधिमंडा मठ। यह बिहार की बोधगया में अवस्थित है और यह मठ महाबोधि मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये कि किस मठ को महाबोधि मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, तो बोधिमंडा मठ को महाबोधि मंदिर के नाम से जाना जाता है। यह है आपका बोधिमंडा मठ, जिसको महाबोधि मंदिर भी कहते हैं। इस प्रकार दोस्तों जो भारत के प्रमुख बौद्ध मठ थे और उनसे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे उन सभी फैक्ट्स के बारे में हमने यहाँ पर आपको बता दिया है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लेना। फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।